जेव्यादो तो हाली में पच्छिम चंपारन के मर्चा धान को जो ग्रफिकल इंडिकेशन जो जर्नल होता है उसमें परकासित क्या गया है आपको यहाँ पर ध्यान देने क्या हो सकता है कि यह आने वाले समय में यानि कि जल्द ही पच्छिम चंपारन के मर्चा ध्यान को जो है G.I.T.E.G मिल जाएगा और यहाँ पर देख सकते हैं जो ग्राफिकल इंडिकेशन जर्नल में यहाँ पर बोला गया है कि पच्छिम मैं में मर्चा ध्यान को जल्द ही मिलने वाला है अब यहां पर दिखेगा जो इंडिकेशन से समंदीज जर्नल था जिसमी यहाँ पर पर फर करवाכस मर्चा राज जो है मर्चा ध्यान जो है उतको सम्लिट यह जो कि पच्छिम चंपारन से जुड़ा हुआ है नाम में भल सब्सक्राइब करें तो इससे पहले मिला हुआ था और यहां पर रिसेंट में मिलने की संभावना है जल्द ही मिल जागा क्योंकि जब यहां पर जो इंडिकेशन से संबंदी जो जर्नल होता है उसमें जब परकासित कर रही है तो वाकई में यह 100% से हो रही है कि मर्च्रधान को जल्द ही बहुत सारे लोग क्या करें यहां पर वारे लो रहा है मिल गया भी मिला नहीं है यहां पर प्रोसेस में है और जल्द ही मिल जाएगा आपको पता चलेके बिहार का व्यत्वार पास दिसको आने वाले समय में जिए टेक्ग मिलने की संभावना मैं म वां उड़ते आया है इसके बाद 52 बुटी को GI Tech मिलने की संभावना है यहां पर निधिला का रेहो मचली को और तिलकूट जो आपका गया वाला इलाका का जो तिलकूट है उसको मिलेगा जैटेक मिलने की संभावना है और यह देख रहे हैं यह कहां का खुर्मा है तो आप लोग को याद रखना है भोजपूर का खुर्मा ऐसे खुर्मा समझेगा मिलेगा तो भोजपूर जिला का खुर्मा को आने वाले समय में GI Tech मिलेगा तो मैंने यहां पर बात किया कि आने वा जल्द ही इसको मिल जागा जो पच्छम चंपान से जुड़ा हुआ है अब बात करें यहाँ पे कि बिहार का पहला उत्पाद अगर पुछा जाए कौन था जिसको जियाइटेक मिलाता तो बिहार का पहला उत्पाद मधुबनी पेंटिंग को आप लोग यह पिक्चर के मादर मधिरपान को जियाइटेक मिला हुआ है और यहां पर जदालू आम जो पहघरपुर से आइन र schwart को दिखते है जए से नालंदा का सिलाव खाजका जीन जेक है नालंदा में वहां कैंआ खाजको मिल चुका है और आप को मता दें कि यह जो है जो खाजके बारे केसे बारे कि जाता है कि इसका सवाद जो है गौतम भुझ भी एक बार चेते थे यहां पर देख रहे हैं कतरनी चावल को जो भागलपूर मुंगेर और अपार्का वाला इलाका भी फिर्मस है वहां का चावल को जी टेंग मिला हुआ है इसके बाद भागलपूर का जो सिल्क है न भाई सिल सारी जो हता है सिल्क मिला तो सिल्क को आपप लोगो याद रखना है बागलपूर का सिल्क को भी जी टेंग मिला है इसके बाद है को GI टेग मिला है और यहां पर देख रहे हैं मन्जूसा अतल आगा प्राकिरती कलर का फक्यू क्या जाता है इसके बाद आपको खटवा हजस्कला याद रखेगा वह देख झुट अर यहां एक और आपलोगों को जूड जाएगा जिसका नाम कि है भाई मर्चा धान आप लोगों को याद रखना है कि पच्छिम चंपारन का मर्चा धान जो है आली में इसको जैटेग मिल जाएगा क्यूंकि इसको जो है जो है जो इंडिकेशन जर्नल में परकासित कर दिया गया है तो यह था आज का वीडियो जो इपोडेंट वीडियो रह झदसाऊ जपकेशन ज्यची बसे दो है जो है वीडियों कि वीडियों क्का वीले को जो है तो है ए cr